अंतरमुखी वर्ग को प्रत्साइट करने के लिए हर साल दो जन्वरी को विश्व अंतरमुखी दिवस मनाया जाता है। अंतरमुखी वर्ग में वे लोग आते हैं जो अपनी बात और विचार केवल अपने तक ही रखना पसंद करते हैं। उन्हें अधिक मिलना पसंद नहीं है। अंतरमुखी लोग कम बोलते हैं, उनके दोस्त भी चुनिंदा होते हैं। कभी कभी वे तुनक मिजाज, कभी सर मिले और कभी आसामाजिक भी होते हैं। कभी वे अपने मन की बात को दूसरों के सामने आसानी से नहीं रख पाते, तो कभी औरों से बेहतर तरीके से समझाते हैं। वे आसानी से किसी के साथ घुल मिल नहीं पाते, लेकिन उनके अंदर ही अपना एक संसार वसा होता है। इन सभी के बावजूद अंतरमुखी लोगों में कुछ बातें बहत खास होती हैं, जो उन्हें दूसरों से अलग बनाती हैं। आज के इस वीडियो में जानिये क्या है वे खास बातें। भले ही अंतरमुखी लोग कम बोलते हैं लेकिन उनमें आत्मविश्वास की कोई कमी नहीं होती। बलकि उन्हें दूसरों की अपयक्षा खुद पर ज़्यादा भरुसा होता है। वे अपने निर्णे के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं होते और यही कारण है कि वे अच्छे या बुरे परड़ाम के लिए किसी और को दोसी भी नहीं ठहराते। वे अपनों से बहुत प्यार करते हैं लेकिन अकेले समय बिताने में भी उन्हें कोई परिशानी नहीं होती बलकि ऐसे समय में भी वे समय का सद्विप्योग करना अच्छी तरह से जानते हैं अंतरमुखी लोगों में किसी की बात को ध्यान से सुनने और समझने की कला होती है जो हर किसी में नहीं होती कम बोलना और ज्यादा सुनना इनके ग्यान और समझने की छमता को बढ़ाता है अंतरमुखी लोगों में यह भी एक खासियत होती है कि वे एक बार कुछ कहने से पहले दो बार जरूर सोचते हैं फिर उपसही सब्दों में सही तरीके से अपनी बात रख पाते हैं वे हर बात पर गर गर्द करना जानते हैं और हर रिष्टे को एहमियत देते हैं इसलिए स्टॉल Donglor कर ही बोलते हैं कि इस तरह के लोग आदर्सों के लिए किसी का मुण नहीं ताकते बलकी कुधी सुहम के लिए आदर्स बनते हैं वे सकारात्म को अपनाख कर कुछ को थरासते हैं उन्हें खुद को पुर्टसाहिद करने के लिए हमेशा किसी कियाव सेक्ता नहीं होती चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कीप सर्चिंग फर नॉलेज और ट्राइ टू बीया काइंड परसन